हेलो फ्रेंड्स, मैं गौरव आपका Exam तक यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि UPSI 2016 वाली भर्ती थी, उसमें डीवी में प्लस उस Running में कितने कैंडिडेट्स फेल हुए थे। दोस्तों, यह मैं आपको विद प्रूफ दिखाऊंगा, एकदम प्रूफ के साथ, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। और दूसरी बात दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा कि 2016 में जो नॉर्मलाइजेशन हुआ था वो किस प्रकार से हुआ था, किस शिफ्ट में, शिफ्ट नहीं मतलब किस सेक्शन में कितने क्वेश्चन किस प्रकार से कम हुए थे, और वो भी मैं आपको विद प्रूफ आरटीआई का जवाब दिखाऊंगा। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है, आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, यह वीडियो वास्तव में ही आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगी। ठीक है दोस्तों, फ्रेंड्स, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, और यदि वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। और दोस्तों, हमने UPSI 2022 के शिफ्ट वाइज normalization प्लस में फाइनल कट ऑफ की हम वीडियो बना चुके हैं, जिसकी लिंक हम कमेंट में पिन कर देंगे, जहां से क्लिक करके आप हमारे शिफ्ट वाइज normalization की किस शिफ्ट में कितने क्वेश्चन बढ़े हैं, कितने घटे हैं, सारा डिटेल हमने बना रखा है, उसकी जो लिंक हम कमेंट में पिन कर देंगे। प्लस में फाइनल कट ऑफ भी हम आपकी जो बना चुके हैं, जिसे हम कमेंट में पिन कर देंगे। चलिए दोस्तों, वीडियो को करते हैं शुरू। और दोस्तों, जो भी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वो एकदम प्रूफ के साथ बताऊंगा, इसलिए वीडियो को धैर्यपूर्वक देखें। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए दोस्तों, पहले तो मैं आपको डाटा बता देता हूं, फिर इसका मैं आपको प्रूफ दिखाऊंगा। UPSI 2016 डीवी के लिए कुल लड़के, लड़के नहीं, कुल कैंडिडेट्स बुलाए थे ग्यारह हज़ार सात सौ इकतालीस कैंडिडेट्स को डीवी के लिए 2016 वाली भर्ती में बुलाया था। ठीक है फ्रेंड्स, उसमें डीवी में कुल फेल हुए थे पाँच परसेंट, जो कि हमने प्रीवियस वीडियो में आपको बताया था कि पाँच परसेंट फेल होने का, बाहर होने का वो रहता है इसमें एवरेज हाइट में फेल हो जाए, हाइट में निकल जाए या डॉक्यूमेंट में निकल जाए, क्योंकि डॉक्यूमेंट उनका तय सीमा के अंदर ना हो तो उस प्रकार से उनको इनवैलिड कैंडिडेट्स का करार दे दिया जाता है। प्लस अब्सेंट रहते हैं जिनका कहीं और सिलेक्शन हो गया हो, जैसे C G L, C P O, इनमें सिलेक्शन उनका अगर हो जाता है तो वो UPSI को कम प्रेफर करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो एक ये रीजन्स होते हैं, मिनिमम पाँच परसेंट तो होता ही है। और Running के लिए कितने बुलाए गए, जब पाँच परसेंट इसमें से फेल हो गए तो ग्यारह हज़ार सात सौ इकतालीस में से तीन सौ बावन गए, तो ग्यारह हज़ार तीन सौ अट्ठासी Running के लिए हो गए। दोस्तों, यह फैक्चुअल डाटा है, इसमें मैंने अपनी तरफ से कुछ भी ऐड नहीं किया, इसका प्रूफ मैं आपको बताऊंगा। Running में फेल हुए वही बाईस परसेंट, दो हज़ार सत्रह सोलह की जो भर्ती है उसमें डाटा है बाईस परसेंट जो कैंडिडेट से Running में फेल हुए थे, तो पच्चीस सौ पाँच Running में फेल हो गए, तो Running क्वालिफाइड कितने हो गए, ग्यारह हज़ार तीन सौ अट्ठासी में से पच्चीस सौ पाँच गए, तो अट्ठासी आठ हज़ार आठ सौ तिरासी जो कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने Running क्वालिफाइड करी थी। और दोस्तों, जिसमें फाइनल मेरिट लगी थी वो एक सुप्रीम कोर्ट का विवादित था, जो फैसला वगैरह आया था उसमें नॉर्मलाइजेशन को लेके आगे बात हुई थी, जिसके विषय में हम बात नहीं करेंगे। बस हमने इतनी बात करनी थी कि Running में कितने परसेंट फेल होते हैं और डीवी में कितने परसेंट फेल होते हैं। तो UPSI में पाँच परसेंट डीवी और Running में बाईस परसेंट, तेईस, पच्चीस परसेंट, इतने तो कम से कम होने ही हैं, ये बात तो सत्य है। ठीक है फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स चलिए अब हम करते हैं क्या, अब ये हो गया हमारा, आपको ये दिखा दिया। अब है फ्रेंड्स ये कि हमको इस चीज़ का प्रूफ हमको कहाँ से मिला, हमने आपको अपनी तरफ से यूँ तो नहीं बना दिया। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, यह सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट यानी कि फैसला है जो कि पैंसठ पेजों का आया था। आप उस पैंसठ पेज को डाउनलोड करना और पैंसठ पेज में से पाँचवें और छठवें पेज पर यह डाटा दिया गया है, वहाँ से आप इसको देख सकते हो यदि आपको ट्रस्ट नहीं है तो। सुप्रीम कोर्ट के फैसले में पाँच और छः पेज पे, पाँच और छः पेज पर यह पूरा डाटा दिया गया था कि कितने रैंक में फेल हुए थे, कितने डीवी में, सब कुछ ये सब कुछ बोर्ड ने दिया था सुप्रीम कोर्ट में। ठीक है फ्रेंड्स, ये था, हमने तो अपनी तरफ से इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं दोस्तों नॉर्मलाइजेशन की कि UPSI में जो नॉर्मलाइजेशन है उसका आधार क्या होता है और उसमें किस प्रकार, किस प्रकार से नॉर्मलाइजेशन होता है। ठीक है फ्रेंड्स, इसमें आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है, बस इसमें ये एक बात है कि आपका सेक्शनल है ना वो क्लियर होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, देखिए फ्रेंड्स, ये, ये भी मतलब कि आरटीआई द्वारा मांगा गया जवाब था, इसमें आरटीआई लगी गई थी 2016 का ही है, उसमें के द्वारा ये आरटीआई से इसकी जो शिफ्ट वाइज नॉर्मलाइजेशन था उसका डाटा मांगा गया था। ये आप देख सकते हो एकदम क्लियरली, लेकिन ये आगे मैंने अपना खुद टाइप भी कर रखा है, इसलिए आप प्रूफ के तौर पर इसको देख सकते हो कि, कि यहाँ से मैंने ये डाटा लिया है, कहीं आपसे कुछ झूठ नहीं बोल रहा हूँ। एक क्लियरिटी इसमें आप जो क्वालिटी है उसको एचडी में करके आप देख सकते हो और इसको जूम करके आराम से खुद भी एनालिसिस कर सकते हो, और जो कि आगे मैंने बताया है आपको, ये मैंने टाइप कर रखा है इसी में से। देखिए दोस्तों, UPSI shift wise normalization 2016 skilled marks, मतलब कोई कैंडिडेट्स है इसी कैंडिडेट्स का जो स्किल्ड मार्क्स था इसका सड़सठ पॉइंट पचास था, मतलब कि कुछ क्वेश्चन इग्नोर भी हुए थे तो उनको मतलब इग्नोर करके फिर जो एक सौ अड़तालीस मतलब जितने भी क्वेश्चन थे एक सौ साठ, एक सौ अट्ठावन, उनसठ, उनसे डिवाइड करके एक क्वेश्चन की वैल्यू निकाल कर तो स्किल्ड मार्क्स इसके आगे थे सड़सठ पचास सेक्शन ए में, सेक्शन बी में चौवालीस पॉइंट चौहत्तर और, अ, सेक्शन थ्री में साठ पॉइंट तिरपन और सेक्शन जो डी एस में बासठ पॉइंट पचास, इतने मार्क्स इसके स्किल्ड होकर आए थे। अब देखते हैं नॉर्मलाइजेशन शिफ्ट वाइज कैसे होता है, शिफ्ट वाइज नहीं सेक्शनल वाइज। ठीक है दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है UPSI में सेक्शनल वाइज आपका जो नॉर्मलाइजेशन होता है कि जीएस में अलग होगा, हिंदी में अलग होगा, मैथ में अलग होगा, रीजनिंग में अलग होगा, चारों सेक्शन में अलग अलग नॉर्मलाइजेशन होता है। जैसे इनके सेक्शन ए में सड़सठ पॉइंट पचास मार्क्स थे तो इनका जो सेक्शन ए था वो थोड़ा हार्ड होगा, तो इनके जो नंबर है इकहत्तर पॉइंट चालीस हो गए थे, इनको चार जो नंबर है उनका फ़ायदा हो गया था। ठीक है, सेक्शन ए में। अब इनका सेक्शन बी है, सेक्शन बी में इनके चवालीस पॉइंट चौहत्तर नंबर थे, लेकिन इनमें भी इनको चार नंबर का फ़ायदा होकर अड़तालीस पॉइंट जीरो दो, मतलब इन सेक्शन में भी इनको चार नंबर का फ़ायदा हो गया था। ठीक है फ्रेंड्स, अब स्किल्ड मार्क्स थ्री, मतलब कि सेक्शन सी में इनका कोई जीएस या हिंदी कुछ भी होगा, जिनमें इनके मार्क्स तो बन रहे थे साठ पॉइंट तिरपन, लेकिन इनके नॉर्मलाइज्ड मार्क्स कर दिए तिरपन पॉइंट सत्तावन, मतलब इनके छः मार्क्स घटा दिए गए।
ठीक है फ्रेंड्स, ऐसे होता है नॉर्मलाइजेशन सेक्शन वाइज। और स्केल्ड मार्क्स डी एस में इनके बासठ पॉइंट पचास थे और इसके और इनके नॉर्मलाइज्ड मार्क्स इक्यावन पॉइंट सत्तानवे कर दिए। इसमें इनके दस और ग्यारह जो मार्क्स हैं वो घटा दिए गए थे। तो इस प्रकार से नॉर्मलाइजेशन होता है। किसी सेक्शन में नॉर्मलाइजेशन बढ़ता है तो किसी सेक्शन में नॉर्मलाइजेशन घटता है। ठीक है दोस्तों, अब सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है लड़कों को, कहाँ होती है? जैसे भाई किसी लड़के के 120 मार्क्स हैं, ठीक है, 120 मार्क्स नहीं सॉरी 120 क्वेश्चन है, और उसने जो उसका जीएस है, जीएस में उसके 18 क्वेश्चन सही हैं, जबकि लाना कितना था उसको 14 मिनिमम 35 परसेंट मान रहे हैं, तो उसके 18 क्वेश्चन उसके सही हैं, लाना उनको 14 क्वेश्चन था। लेकिन क्या होता है, उनकी जीएस काफ़ी ईजी थी तो उनके पाँच क्वेश्चन कम हो गए। पाँच क्वेश्चन जब उनके कम हो गए तो आप समझ सकते हो पाँच क्वेश्चन के कम होने के बावजूद वो कितने पर आ जाएंगे, तेरह क्वेश्चन पर आ जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, और वो तेरह क्वेश्चन पर आ गए। और तेरह क्वेश्चन पर आने के बाद उनके मार्क्स तो कम हुए हैं साढ़े बारह, ठीक है, साढ़े बारह नंबर उनके जो कम हो गए उस सेक्शन में जीएस में, और बाकी उनके उनका स्कोर बहुत अच्छा है। और मान लो कट ऑफ गई है 110 मार्क्स, तो उनका सिलेक्शन नहीं होगा और उनको ऐसा लगेगा कि जैसे कि जो कट जो उनके मार्क्स में वो 25 नंबर कम हुए हैं, जबकि उनका सेक्शन क्लियर नहीं था। ये होता है, इसमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता, पचास पच्चीस तीस इस इतना डिफरेंस नहीं आता इसमें नॉर्मलाइजेशन में कभी भी, लेकिन शिफ्ट वाइज दस बारह जो नंबर है उनका ज़रूर आ जाता है फ्रेंड्स। जैसे इनका इसमें सेक्शन डी है, इनमें इनके दस जो नंबर है वो कम हो गए, लेकिन इनके यहाँ भी तो देखो पैरेलल में सेक्शन ए है, सेक्शन बी है, इनमें इनके मार्क्स बढ़े भी हैं एक ही कैंडिडेट्स के। तो यह होता है नॉर्मलाइजेशन शिफ्ट वाइज। यदि आपकी समझ में आ गया हो तो बताइए, यदि फिर भी आपको कोई क्वेरी रहती है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखिए कि भाई ये हमारी समझ में नहीं आया प्लस में, और आपको नेक्स्ट किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए वो भी बता देना। ठीक है फ्रेंड्स, ये हमने आपको विद प्रूफ सारा एनालिसिस हमने आपको करके दिखा दिया है कि इस प्रकार से आपका नॉर्मलाइजेशन होता है। यदि आपका सेक्शन क्लियर है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत है नहीं। अब दोस्तों इसमें जो 2022 की UPSI की भर्ती है, इसमें जो शिफ्ट वाइज नॉर्मलाइजेशन है वो पहले ही हो चुका है। अब डीवी की जो लिस्ट आई है इसमें पहले ही शिफ्ट वाइज नॉर्मलाइजेशन हो गया था, और जो 2017 की थी उसमें जो फाइनल रिजल्ट था उसमें शिफ्ट वाइज नॉर्मलाइजेशन किया था। तो इसलिए जो 2022 की भर्ती है इसमें अब आपको टेंशन लेने की ज़रूरत है नहीं, जितने भी कैंडिडेट्स हैं आप सभी का सेक्शन सब क्लियर है, इसीलिए अब नॉर्मलाइजेशन का डिफरेंस बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं होगा, इस बात की पूरी गारंटी है। आप मैक्सिमम समझ लो कि एक दो तीन ही शिफ्ट हैं जिनमें बारह तेरह बारह तेरह जो मार्क्स हैं वो कम हुए हैं, बाकी सभी में एक दो एक दो क्वेश्चन का ही कम और ज़्यादा हुए हैं। ये हम सारा डाटा आपको पहली वीडियो में दे चुके हैं। और UPSI shift wise normalization और UPSI final cut off दो बीस की वीडियो यदि आपको देखनी है तो नीचे हम कमेंट में पिन कर देंगे, वहाँ से क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, ये आरटीआई द्वारा मंगाया गया जवाब था। ठीक है, ये रहा फ्रेंड्स, और ये ऑर्डर है सुप्रीम कोर्ट का UPSI 2017 वाली भर्ती का। तो पाँच इसमें पेज नंबर पाँच और छः पे पूरा डाटा दिया है जो हमने बताया है। आज हमने दोस्तों आपको पूरी चीज़ विद प्रूफ के बताई है। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। ठीक है फ्रेंड्स, और हमारे कुछ साथी अब हमारे ये पूछेंगे कि भाई हम आरटीआई जैसे आपने ये मंगाया, जैसे 2022 की भर्ती है, हम अब इसमें आरटीआई से अपने मार्क्स जानना चाहें तो क्या जान सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब तक किसी भर्ती का फाइनल रिजल्ट नहीं आ जाता है तब तक आप आरटीआई से कोई भी जानकारी नहीं ले सकते हो, ना ही अपने मार्क्स पता कर सकते हो, कुछ भी पता नहीं कर सकते हो, तब तक फाइनल रिजल्ट नहीं आता है। जैसे UPSI का फाइनल रिजल्ट आएगा उसके बाद आप आरटीआई लगा के दस रुपये में आरटीआई लग जाती है और आप अपने मार्क्स जान सकते हो निश्चिंत ही। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही रखते हैं और वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। ठीक है दोस्तों, उत्तर प्रदेश पुलिस आपकी सेवा में सदैव तत्पर। जय हिंद।